देखो जी मसला तो ये है जो रामबन से बानिहल जो रोड कस्त हाल रहता है बार बार इसके अंदर जो ये कमपनिया काम करते हैं तो company को जो ठाइगीदार है इनको तो सोचना चाहे आपको पता है कि कितने हाट accident हफते में होते हैं या मिहने में होते हैं इसकी जिम्यदारी खासवर पर है तो administration डिस्टिक administration की खास जिम्यदारी है कि इनको अपने control में रखना चाहे और road भी block नहीं होना चाहे और accident भी नहीं होना चाहे दूसरा मसला है हमारा यहां के बानिहाल hospital बानिहाल hospital के अंदर जो facility नहीं है देखो एक तो bullet bank कि यहां बहुत जरूरी है bullet bank इसलिए जरूरी है कि यह एक सबडिस्टिक बानिहाल पड़ता है इसमें बहुत बड़ी आबादी है बहुत बड़ी consistency है बाहर के लोग यहां अलाज करने के लिए आते हैं यहां अगर कोई महमली बंदा बीमार होता है तो उसकी अलाज नहीं हो सकता है यहां पर यहां से जरूरी होना चाहिए इस हास्पिटल के अंदर हास्पिटल तक खाली खोकला पड़ा है उसके अंदर ते कोई facility भी नहीं है बच्चों का डाक्टर तक भी नहीं है अल्डरा साउंड का सिस्टम भी नहीं है यहां पर मैं गौर्णर इंतिजामें से यह request करना चाहता हूं कि जलत से जलत जे बुलड बैक इस बानी हाल हास्पिटल के अंदर होना चाहे है अब के लिए तो जरूरी यह है कि यहां पर जो बेरोजगारी है मैंने बार बार कहां कि बेरोजगारी बहुत बढ़ती जाती है यहां जो कमपनिया काम करते हैं वो तो बाहर से लाते हैं ज्यादा हक है हक रखते हैं कि यह इसके अंदर इन कॉंपनियों के अंदर एड्जस्ट किया जाए एड्मिस्टेशन की खास में रुकेस्ट है कि यहां के जो बेरोजगार नौजवान है इनको एड्जस्ट किया जाए दूसरा मुदा है मेरा के गोर्णर इंतिजामिया से और मर्कजी सरकार से कि यहां पर डिस्टिक रामबन बानी हल के अंदर कम सकंदस हजार लोगों को नौजवान को आर्मी में बढ़ती किया जाए देखो जी यहां पर डिस्टिक सब डिस्टिक बान हाल डिस्टिक रामबन के अंदर जो महंगाई बढ़ती आ रही है यह तो के जो बापारी है पीछे ग्रॉंड आप कह रहा है सपोर्टर्स के लिए इतना सिटेड लेंड पड़ी है तो एड्मिस्टेशन से हम गुजारश करते हैं कही जगा पर जो सिटेड लेंड पड़ी है उसके अंदर एक यह ग्रॉंड दी जाए वह लेंड दी जाए बाकी थैंक कि जाए